Digital Marketing में स्टार्टअप कंपनी ज्वाइन करना ठीक है कि नहीं है? देखिए, Digital Marketing में अभी कई सारी कंपनीज आ चुकी है, मतलब छोटी तो बड़ी कंपनी तो है ही है, पर लेकिन छोटी कंपनी भी बहुत सारे आ गए हैं। मतलब कि वो प्रोजेक्ट्स बाहर से उठाते हैं, यूएस, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, किसी भी ऑल किसी भी और कंट्री से वो प्रोजेक्ट उठा के ला के इंडिया में वो काम करके देते हैं, क्योंकि लेबर कॉस्ट जो है इंडिया में वो सस्ता है और इस तरह से ये काम चलता है। अब अब क्या होता है कि नए नए स्टार्टअप्स बनते रहते हैं और वो प्रोजेक्ट्स ना बाहर से उठाते हैं और उसको काम करके देते रहते हैं। तो जब भी कोई मेरे जैसा एम्प्लॉय होगा या फिर कोई और भी एम्प्लॉय होगा तो वो अक्सर सोचता है कि ये कंपनी नई है, स्टार्टअप कंपनी है, क्या मुझे इसे ज्वाइन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। दो दो चार खास बातों का आपको ध्यान रखना है जब भी आप किसी भी कंपनी को ज्वाइन कर रहे हैं और ख़ास करके स्टार्टअप को ज्वाइन कर रहे हैं। तो जो पहली बात है, क्या कंपनी लिस्टेड है या नहीं है, यानी private limited company, at least private limited company होनी चाहिए। और जो Salary है, सेकंड जो आपकी Salary है वो आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट होना चाहिए। Salary का क्या डेट है वो आपको अच्छे से मालूम होना चाहिए। फोर्थ जो बहुत ज़रूरी है कि डॉक्यूमेंटेशन ना आपका कंप्लीट होना चाहिए, यानी कि आपको ऑफर लेटर मिला हुआ हो, आपको अपॉइंटमेंट लेटर मिला हुआ हो। कंपनी का रेपुटेशन बैकग्राउंड एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा कि कंपनी कितनी पुरानी है, ठीक है। मान के चलते हैं कंपनी छः महीने ही पुरानी है, उससे उससे उतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, बट ये चीज़ों को कंफर्म कर लीजिए कि क्या Salary टाइम पर मिलेगी या नहीं मिलेगी। क्योंकि ये कोई मतलब कई लोग आ, सोचते हैं कि ये बहुत छोटी बात है कि नहीं, लेकिन आज की डेट में ये छोटी बात नहीं है कि आपकी Salary टाइम पर आएगी कि नहीं। कई सारी कंपनी क्योंकि आज खुल जाती है, फिर दस दिन काम किया, महीना दो दो तीन महीने के बाद कंपनी बंद भी हो जाती है। और उनसे ये सवाल, ये सारी चीज़ें आप पूछ सकते हैं, ये नॉर्मल है। आप एक बार ग्लास डोर पे और गूगल के रिव्यूज़ पे और कंपनी के बारे में जितना ज़्यादा छानबीन कर सकते हैं कर लीजिए, क्योंकि आप अपना वहाँ पर एज अ करियर देख रहे हैं, ठीक है, और उस कंपनी को ज्वाइन करने की बात सोच रहे हैं। तो जब आप ये सारी चीज़ें करते रहे होंगे तो आप ज़रूर देखिए कि भाई कंपनी का बैकग्राउंड कैसा है, क्योंकि आप अपने लाइफ का कुछ टाइम वहाँ पर देने वाले हैं, छः महीने, एक साल, दो साल, तो कंपनी के बारे में चेक कर लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये सिर्फ स्टार्टअप के लिए नहीं है, ये नॉर्मल कंपनी के बारे में भी ज़रूरी है, क्योंकि हो सकता है कि आप वहाँ पर एज अ Digital Marketing के तौर पर ज्वाइन करें, बट लेकिन Digital Marketing का काम ना करवा के आपसे किसी और चीज़ पर काम करवा रहे होते हैं। तो ये इस बात का भी ध्यान रख लीजिएगा। कई लोगों का ये बात आ रही थी कमेंट में कि Digital Marketing बोल के ज्वाइन करवाया, डेटा एनालिस्ट का काम करवा रहे हैं। तो ये सब चीज़ें छोटी छोटी है, लेकिन बातें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
अब बात करते हैं स्टार्टअप के बारे में। अगर स्टार्टअप कंपनी की हुई है, कई सारी बड़ी कंपनी होती है जो कि अपना सिस्टर कंसर्न जो होती है कंपनी होती है वो इंडिया में खोल लेती है, क्योंकि लेबर कॉस्ट सस्ता है जैसे मैंने आपको बताया। तो वैसी कंपनी आप बिल्कुल ज्वाइन कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होती है। बस इतना रखिए कि आ, कितने सारे एम्प्लॉय हैं, एम्प्लॉय का स्ट्रेंथ कितना है, आपके ऊपर वर्कलोड कितना आने वाला है, इन सब चीज़ों के बारे में आपको मालूम कर लेना ज़रूरी है। मालूम चला कि वो वहाँ पर Digital Marketing के team as a team leader आप ही को हायर कर रहे हैं और आपको ही टीम पूरा बनाना है, ठीक है, मतलब कि आपको ही तीन चार लोगों को और हायर करना है, तब भी आप कर सकते हैं। ऐसी कंपनी में जो जो सबसे मुझे अच्छी चीज़ लगती है कि वहाँ पर आपका Salary पैकेज बड़ा अच्छा होता है। सही बता रहा हूँ, जब भी कोई स्टार्टअप या सिस्टर कंसर्न कंपनी जब खुल रही होती है उसकी Salary पैकेज जो होती है ना वो बहुत ज़्यादा होती है। तो स्टार्टअप में आप जितना ज़्यादा जुड़ के काम करेंगे कंपनी के साथ, उतना ज़्यादा कंपनी ग्रो करेगी, उतना ही ज़्यादा एम्प्लॉय ग्रो करता है। डिपेंड करता है, बट ऐसा जनरली मैंने देखा है कि आप जितने ज़्यादा अटैच रहेंगे कंपनी से और कंपनी के मतलब के प्रोजेक्ट्स को लाने में हेल्प कर रहे हैं, या फिर आप कंपनी को ग्रो होने में हेल्प कर रहे हैं और कंपनी को ज़्यादा से ज़्यादा मतलब कि रेवेन्यू जनरेट करने में हेल्प कर रहे हैं, या फिर आप उनके मतलब जो भी प्रोजेक्ट्स आ रही है उस पर बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आप, तो कंपनी ग्रो करती है। कंपनी के ग्रो करने के साथ साथ जो एम्प्लॉय होता है वो भी ग्रो करता है, क्योंकि स्टार्टअप होती है, ज़्यादा लोग होते नहीं हैं, तो जो प्रॉफिट शेयरिंग होती है वो ठीक ठाक सी हो जाती है और उसमें जो अप्रेजल होता है वो भी एक अच्छा खासा मोटा होता है। क्योंकि अगर आप बड़ी कंपनी में आप ज्वाइन करते हैं तो वहाँ पर एक फिक्स है कि आपका पाँच परसेंट या छः परसेंट का ग्रोथ होगा या तीन परसेंट का ग्रोथ होगा, उससे ज़्यादा नहीं होगा। बट ऐसी छोटी कंपनी जो कि स्टार्टअप है और बहुत तेज़ी से ग्रो कर रही है, तो वहाँ पर आपका Salary पैकेज भी बहुत स्पीड से ग्रो करता है। कम से कम आपको पच्चीस से तीस परसेंट का हाइक बहुत ईजीली मिल जाएगा, हो सकता है पचास परसेंट का भी आपको हाइक दे दें, ठीक है। तो ये था टोटल स्टार्टअप के बारे में, जो कि आपको ज्वाइन करने से पहले इन बातों का ध्यान रखना है। बाकी ऑल द बेस्ट, जैसी भी कंपनी मिल रही है आप उस उसका प्रॉपर रिसर्च कीजिए। बाकी वीडियो पसंद आया, यहाँ तक देखा है तो लाइक करना बनता है, लाइक कीजिए, फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, Instagram पर मुझे फॉलो कीजिए। आज की तरह रखते हैं, फिर मिलेंगे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार।